जी नमस्कार, मेरा नाम सनी श्रीवास्तव, मेरे साथ हैं ऐश्वर्या मैम और स्वागत है आपका teachers adda247 के यूट्यूब चैनल पे। देखिए, बिहार की जो आज पेपर हुआ है, बिहार शिक्षक भर्ती का जो आज पेपर हुआ है, उसमें जनरल स्टडीज़ वाला जो पोर्शन है और जो लैंग्वेज का कॉमन है, ठीक है, तो उसके आंसर की जो है हम लोग रेडी करना स्टार्ट कर दिए थे। तो जिन जिन सेक्शंस के हम करते जा रहे हैं धीरे धीरे उनको आप मिलाते चलिए। पेपर जो है ये आ, इसका ये सी सेट मिला लीजिएगा अपना, ठीक है। एम सेट होगा शायद ये, है ना, एम सेट ही होगा ना मैम? हाँ, ये देख लेना, ये नीचे वाला सेट मिला लेना, ठीक है। और इसमें पहले इंग्लिश करेंगे, उसके बाद मैं अपने जीएस वाले पोर्शन में आ जाऊंगा। तो मैम शुरू करने जा रही हैं इंग्लिश के क्वेश्चन, आप अपना इसको शुरू करिए मिलाना। नहीं बेटा, आज सीटेट की क्लास नहीं हो पाएगी, आज एनालिसिस चलेगी, ठीक है मैम। तो आप शुरू करो उसको।
Thank you so much sir. सबसे पहले पेज पे हम आठ क्वेश्चंस यहाँ इंग्लिश के देख सकते हैं। मुझे लगता है लेवल काफ़ी इजी रहा है, मुझे नहीं लगता इन क्वेश्चंस में किसी को भी दिक्कत आनी चाहिए। बेसिक अंडरस्टैंडिंग के, बेसिक इंग्लिश के टर्म्स पे क्वेश्चंस बने हैं। पहला सवाल आपके सामने है कि the day before today Sunday, the day before yesterday was. आज अगर संडे है तो डे बिफोर यस्टरडे, यस्टरडे यानी एक दिन पहले, उससे भी एक दिन पहले कौन सा होगा? तो संडे से एक दिन पहले सैटरडे, उससे एक दिन पहले क्या बना? फ्राइडे। तो ये आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी फ्राइडे। दूसरे सवाल को देख लेते हैं। November comes after the month of, comes after the month, यानी सवाल पूछा गया है कि नवंबर से पिछला महीना कौन सा होता है। तो आंसर क्या बनेगा? अक्टूबर। अक्टूबर ऑप्शंस में नहीं दिख रहा है। सितंबर, जनवरी, दिसंबर, मोर देन वन या नन ऑफ the above. तो ऑप्शन राइट आंसर है option E, none of the above. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड है ये। हस्बैंड्स ब्रदर is called. अगर आप किसी से शादी करते हैं तो आप उनके, मतलब आप अपने हस्बैंड के या वाइफ के फैमिली वाली साइड को कैसे रेफर करते हैं? ससुराल वालों को कैसे रेफर करते हैं? इन लॉज बुलाते हैं। तो आपके हस्बैंड के जो ब्रदर हैं वो आपके ब्रदर इन लॉ हुए, ठीक है। हिंदी में जिनको जेठ जी बोलते हैं ना, देवर जी बोलते हैं, ये वो इन लॉ, शादी के बाद इन लॉ हो जाते हैं। मदर्स पेरेंट्स आर कॉल्ड। हर बच्चे के दो सेट ऑफ ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं।
सर पहले वाला फ्राइडे लगा दो, कर दो उसको, और ये वाला ठीक।
हाँ जी, ठीक है, नन ऑफ the above. फोर्थ क्वेश्चन को देख लेते हैं। स्क्रीन पे दिख रहे हैं ना क्वेश्चन सबको ठीक से? थोड़ा इनलार्ज कर लें इसको हल्का सा, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। मदर्स पेरेंट्स आर कॉल्ड। आपकी मम्मी के माता पिता को आप क्या बुलाएंगे? तो आप उनको हिंदी में जिनको नाना नानी बोलते हैं, इंग्लिश में मैटरनल ग्रैंड पेरेंट्स बोलते हैं। पापा के साइड के दादा दादी को क्या बोलेंगे? पैटर्नल ग्रैंड पेरेंट्स। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हुआ option C, maternal grandparents. Question number क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे सामने है। यहाँ पे आपको आर्टिकल्स का इस्तेमाल करना है, अ एंड the का इस्तेमाल करना है। याद है सबको रूल्स? सिंपल है, बेसिक है, बिल्कुल भी कुछ डिफिकल्ट नहीं है। देखो, in this school all dash students are given free education. ठीक है, जब हम इस तरीके से ऑल की बात कर रहे हैं और स्टूडेंट्स जो उस पर्टिकुलर स्कूल की, क्योंकि in this school particular school की बात हो रही है और पूरे स्टूडेंट्स के ग्रुप को रेफर कर रहे हैं, तो ऐसे में हम द आर्टिकल का इस्तेमाल करते हैं। अ नहीं हो सकता, एन तो हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि आगे कोई वावल नहीं है, नेक्स्ट वर्ड वावल होगा तभी एन आएगा, और स्टूडेंट्स का पूरा ग्रुप है जो इस पर्टिकुलर स्कूल में पढ़ रहा है, तो अ नहीं आ सकता, द आएगा, स्पेसिफिक हो जाएगा। Option B, the is the right answer. अगले सवाल को देख लेते हैं, चला जाएगा ऊपर ऐसे,
साइड से
बस यहाँ तक कर दो, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। I have a friend in Mumbai who is dash actress. अब आपको क्लास में क्या पढ़ाया गया है आर्टिकल्स के वक्त? जहां आर्टिकल प्लेस होना है आपने अगले शब्द को देखना है। अगर अगला शब्द एक वावल से शुरू होता है, वावल कितने तरीके के होते हैं हमारे पास बच्चों? पांच तरीके के, ठीक है, ए ई आई ओ यू, याद है ना? तो आपको यहाँ पे एक वावल दिख रहा है एक्ट्रेस वाला, तो यहाँ पे ऑब्वियसली क्या आएगा? एन आएगा। तो right answer is option C, an. Question number seven, which of the following is not a river? इनमें से कौन सी एक नदी नहीं है? Bay of Bengal, Ganga, Godavari, more than one, none of the above. Ganga Godavari दोनों रिवर्स हैं। बे ऑफ बंगाल एक बे है, हिंदी में क्या कहेंगे सर इसको?
खाड़ी।
खाड़ी है, नदी नहीं है, ठीक है। तो option one, Bay of Bengal is the right answer. ठीक है जी, ये आखिरी सवाल है हमारे पास अब अंग्रेजी का। आखिरी सवाल है अंग्रेजी का, देखिए, which of the following is not a part of the drawing room. आपके घर में जो ड्राइंग रूम होता है इसमें से कौन सा उसका पार्ट नहीं है? Washing machine, sofa set, chimney, more than one, none of the above. ठीक है, अब देखिए हमारे इंडिया में घरों में चिमनी का कॉन्सेप्ट वैसे कम है, बट थोड़ा अंग्रेज़ों की तरह सोचें तो चिमनी घरों में होती है। अगर आप इस क्वेश्चन को ऐसे नहीं आंसर कर पा रहे हो, देखो सोफा सेट तो घर पे है ही है, तो ये तो बिल्कुल भी आंसर नहीं बनेगा। ठीक है, वॉशिंग मशीन, चिमनी, आप बोलोगे मैम हमने तो घरों में चिमनी भी नहीं देखी, तो अब एलिमिनेशन कर लेते हैं। चिमनी सोफा रूम में, ड्राइंग रूम में फिर भी हो सकती है, जैसे अंग्रेज़ों के घरों में होती है। वॉशिंग मशीन बिल्कुल भी ड्राइंग रूम में नहीं बनती है। इस क्वेश्चन को एलिमिनेशन से आंसर करेंगे, ठीक है। Washing machine is the right answer. Chimney Indian context होती है ना, तो मोर देन वन तो नहीं होगा इसका आंसर, इस बात का ध्यान रखना क्योंकि
नहीं नहीं, सही वॉशिंग मशीन ही। देखते हैं बीपीएससी क्या देता है, मतलब आंसर ए होना चाहिए, हो सकता है डी दे दें, चिमनी किस सेंस में हो पूछ रहे हैं। चिमनी वैसे तो वही होती है जो
सेंस चिमनी तो वैसे जो हमारे हाँ जी होती है। आ, हमारे फिलहाल के लिए हम आंसर वॉशिंग मशीन को टिक कर देते हैं। कभी कभी क्या होता है ना, क्वेश्चन बनाते वक्त एक थॉट प्रोसेस होता है माइंड में, अब वो इंडियन कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से देखा है या यूनिवर्सली घरों के हिसाब से देखा है। तो फिलहाल आप मान के चलो ऑप्शन ए है, एक दो परसेंट की पॉसिबिलिटी है, ऑप्शन डी भी हो सकता है। ठीक है जी सनी सर, अब आपके हवाले।
हाँ, बिल्कुल। तो देखिए ये इंग्लिश वाला था, ठीक है। मैं सीधे चलता हूँ जीएस वाले पे, क्योंकि अभी हिंदी वाले सर आंसर की दे रहे हैं तो वो देंगे तो डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। लैंग्वेज देखो क्वालिफाइंग है तो लैंग्वेज को लेके इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जीएस में मैंने एक चीज़ देखी कि साइंस वाले क्वेश्चन थोड़े से टफ हैं, बिल्कुल हैं। पॉलिटी तो है ही नहीं, हिस्ट्री के जो क्वेश्चन है वो सब तुम लोगों ने पढ़ रखे हैं, एक आध दो को अगर छोड़ दें तो। और करंट अफेयर्स भी आसान आया है, कुछ इस टाइप के बहुत ही आसान सवाल हैं। ह्यूमन राइट डे कब मनाया जाता है, बाईस अप्रैल वाला क्वेश्चन भी आया हुआ है, ठीक है। देखो हिस्ट्री में एक क्वेश्चन ये आया था कि who was the founder of Indian National Army, तो ऑप्शन है Subhash Chandra Bose, Lala Lajpat Rai, Mohan Singh, more than one of the above, none of the above. अब देखो यहाँ पर क्या है ना, आंसर इसका होना चाहिए कैप्टन मोहन सिंह, क्योंकि आइडिया तो उन्हीं के दिमाग में था। अब लेकिन यहाँ ये देखना पड़ेगा कि बीपीएससी ऐसा ना हो इसमें more than more than one of the above दे दे, यानी सुभाष चंद्र बोस को इंक्लूड करके आंसर दे दे, ठीक। तो फिलहाल तो इसका आंसर सी ही है। Tana Bhagat movement was related to किससे था, तो ताना भगत मूवमेंट जो है वो एक रिलीजियस मूवमेंट था जो कि ट्राइबल के लोगों द्वारा किया गया, तो हम इसे ट्राइबल मूवमेंट कह सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें एक सवाल है सीधे आपका हिस्ट्री का, विनायक दामोदर सावरकर वाला, ठीक है। आ, हाँ, who first described the revolt of 1857 as the first Indian war of independence? पहला स्वतंत्रता संग्राम किसे कहा, अठारह किसने कहा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को, तो ये कहा था विनायक दामोदर सावरकर ने। उसके बाद अगला सवाल है कि कौन सा इवेंट पहले हुआ, तो इसमें है संथाल रिबेलियन जो कि हुआ था 1855 में, ताना भगत मूवमेंट जो कि बीसवीं सदी का है, रिबेलियन ऑफ बिरसा मुंडा 1892 से 1900 तक आ, मुंडा रिबेलियन होगा जिसमें 95 वाला मुंडा रिबेल बिरसा मुंडा लीड करेगा। तो इसका आंसर दिए गए ऑप्शन में हो जाएगा Santhal rebellion which is happened in 1895, ठीक है। अगला है which revolt is mentioned in Bankim Chandra Chatterjee's novel Anand Math, तो वो सन्यासी विद्रोह बोला गया, सन्यासी विद्रोह था आनंद मठ में, सन्यासी विद्रोह पर चर्चा हुई है। When were Swadeshi and boycott first adopted as form of struggle, कह रहा है कि स्वदेशी और बहिष्कार ये पहली बार कब शामिल किए गए, तो देखो ये दोनों शामिल किए गए थे बंगाल विभाजन के विरोध में स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ था उसमें, पर स्वदेशी आंदोलन इसमें कहीं भी ऑप्शन में आपको दिख नहीं रहा है, तो यहां पर आंसर हो जाएगा नन ऑफ the above, क्योंकि पहले वाले में सिर्फ बंगाल का विभाजन लिखा है, ठीक है, तो वो मूवमेंट है नहीं, मूवमेंट तो बंग भंग मूवमेंट था, और फिर स्वदेशी आंदोलन में स्वदेशी और बहिष्कार की रणनीति पहली बार अपनाई गई, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, यानी उपर्युक्त में से कोई नहीं, ठीक है। फिर कह रहा है who was the president of the Indian National Congress at Gaya session 1922। 1922 के कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था गया में, उसमें कौन था अध्यक्ष? तो वो थे चितरंजन दास। ये तुमने कर भी रखा है इंडियन नेशनल मूवमेंट की क्लास में, वाईटी के ऊपर भी करा रखा है मैंने। Who led the peasant, ये देखिए बिहार वाला क्वेश्चन आया है, कहा था कि बीपीएससी के क्वेश्चन करके जाइएगा। Who led the peasants of Bihar during non cooperation movement, असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में किसानों का नेतृत्व किसने किया था? तो ये स्वामी विद्यानंद के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है who founded Hindu College Calcutta 1817। 1817 में कलकत्ता के हिंदू कॉलेज की स्थापना राजा राममोहन राय के द्वारा की गई थी, और राजा राममोहन राय के साथ जो व्यक्ति थे उनका नाम था डेविड हेयर, जो कि एक डच घड़ीसाज थे। आपने पढ़ा हुआ है, मैंने पढ़ाया हुआ है आपको, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डेविड हेयर, ठीक है। अगला है who among the following said that Congress is tottering to its fall and one of my great ambitions while in India is to assist it to a peaceful demise. किसने कहा था कि कांग्रेस अपने पतन की ओर अग्रसर है, लड़खड़ा रही है, और भारत में रहते हुए मेरी अंतिम इच्छा है कि मैं इसका डिमाइस देख सकूं, इसे मरता हुआ देख सकूं। कई बार कर चुके हो, कौन था? Curzon. Option number B is the right answer, option number B is the right answer, ठीक है। तो ये थे आपके, मुझे नहीं लगता कि इसके बाद कोई क्वेश्चन रहा होगा हिस्ट्री का, है ना, ठीक है। ये थे आपके हिस्ट्री वाले। पॉलिटी का तो एक भी सवाल ही नहीं आया था, है ना, पॉलिटी का एक भी क्वेश्चन नहीं आया था। साइंस के क्वेश्चन थे ज्यादा, और मैथ्स तो हमेशा की तरह, रीजनिंग भी नहीं आई है शायद, रीजनिंग भी नहीं आई है, ठीक है। तो देखता हूँ भवानी सर कहाँ रह गए हैं, साइंस के कर देंगे वो। ईवीएस भी नहीं आई। तो देखो मुझे लगता है जीएस वाले पोर्शन में ना, जीएस वाले पोर्शन में जिसने भी 22-23 तक भी स्कोर किए होंगे ना, वो बढ़िया पोजीशन में है जीएस में, ठीक है। हिंदी में भी करवाइए, हिंदी में बताता तो चल रहा था बेटा, अब जो ये आया होगा पेपर जो आप में से भेजा है किसी बच्चे ने, उसी के बेसिस पे करवा रहे हैं। हिंदी बता तो रहे हैं सारे क्वेश्चन की हिंदी बता दिए थे, ठीक है। तो अब जो है वो आ, कोई नया टीचर आ रहा होगा और ठीक है सर हिस्ट्री का करवा दिया। हाँ बेटा आठ बजे कराएंगे बस, अब उसकी आंसर की ही बनाने जा रहे हैं, पेपर आ गया है मेरे पास। बाकी आप में से किस जो जो गए थे पेपर देने, कैसा हुआ पेपर वेपर बताइए।
हाँ जी, सीटेट की क्लास आज नहीं हो पाएगी बेटा, सीटेट अभी पेपर में बिजी हैं सारे लोग, तो सीटेट की क्लास कल लूँगा, ठीक है, कल लूँगा। तो कोई नया टीचर देखिए आ रहे होंगे, हिंदी वाले, या हो सकता है भवानी सर आ रहे हों, तो वो जल्दी जल्दी आपके फिर इसके आगे के आंसर बताएंगे। सीटेट में काम आएगा सर? नहीं, सीटेट में नहीं काम आएगा, सीटेट में परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। कैसा रहा आप लोगों का पेपर? सर क्वेश्चन देखकर डर लग रहा है। अरे कुछ डरने वरने की जरूरत नहीं है भाई, सब तो पढ़ा हुआ आ रहा है, काहे डरना है, है ना। कट ऑफ बता दीजिए अपने हिसाब से सोशल साइंस, अभी देख लेने दो सोशल साइंस का पेपर। अभी तक जो सुनने में जितना आया है, मैं, मैं सुनी सुनाई बातों पर विश्वास करता नहीं हूँ, तो मैं अब इसके आपके तुरंत अब आठ बजे जब आऊँगा सोशल साइंस लेके, तो फिर एक कट ऑफ का मैं अंदाज़ा उस समय बता दूंगा। पीआरटी की एक मैराथन करा दीजिए। ठीक है बेटा, करा देते हैं पीआरटी की मैराथन, ठीक है। टीजीटी इंग्लिश का कब होगा? वो भी होगा अभी ही थोड़ी देर में, सब सारे हो जाएंगे लाइन से, सब लोग सारे टीचर आपके क्वेश्चन के आंसर ही, मतलब आंसर की ही तैयार कर रहे हैं सारे लोग, ठीक है। हम्म, एसएसटी वाला मैं आठ बजे कराऊंगा। अभी ये जो चल रहा है ये जीएस का चल रहा है, जो सब में जीएस का क्वेश्चन आया है वो चल रहा है, ठीक। हाँ मैं बोलता हूँ कहाँ रह गए भाई, जल्दी आए। हिंदी की है, देखिए हिंदी की आंसर की है, हिंदी की आंसर की है सर, बोलते चलना जरा तो, ठीक है। नाइन नंबर क्वेश्चन जो हिंदी का है उसमें कह रहे हैं कि केकी, विहंग, खग और पिक विकल्पों में से कौन सा युग्म पक्षी का पर्याय है? तो सर क्या है नाइन का? बी फॉर बॉय, ग और घ। हाँ, खग है खग मृग है मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृग नैनी, ठीक है। विलोम शब्द का कौन सा युग्म सही है? कापुरुष कायर को कहते हैं, सकल विकल, मतलब कापुरुष का कायर हो जाएगा, सकल विकल हो जाएगा, कुत्सा निंदा हो जाएगा, उपयुक्त में एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं, तो उपयुक्त में एक से अधिक हो जाएगा। फिर इसके बाद है निम्नलिखित में कौन सा वाक्य अशुद्ध है? देखिए नवनीत सर है नहीं, उन्होंने आंसर की बनाकर भेजी है, तो अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। हिंदी मेरा सब्जेक्ट नहीं है, मैं उनके आंसर पढ़ रहा हूं, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ठीक है। निम्नलिखित में कौन सा वाक्य अशुद्ध है? यह कहना आपकी गलती है, मुझसे यह काम संभव नहीं, चरखा चलाना चाहिए, उपयुक्त में एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में एक से अधिक।
अगला है, रचना के आधार पर कौन सा विकल्प वाक्य का भेद नहीं है? उपवाक्य, संयुक्त वाक्य, सरल वाक्य। तो उपवाक्य यही है ना सर, उपवाक्य इसका आंसर हो जाएगा। अगला है सवाल कि जिन शब्दों से न्यूनता, लघुता, हीनता या तुच्छता का बोध हो उन्हें क्या कहते हैं? उनार्थक शब्द कहते हैं, अनेकार्थी शब्द कहते हैं, एकार्थी शब्द कहते हैं, उपर्युक्त में एक उनार्थी, उनार्थक कहते हैं। अच्छा, जिसे बुलाया ना गया हो, अनाहूत, बी होगा ना, बी होगा। इतना तो मतलब सब थोड़ा बहुत पता है हमको भी। <laughs> संज्ञा की मापतौल का बोध कराने वाले विशेषण क्या कहलाते हैं? परिमाणवाचक कहलाते हैं। संज्ञा की मापतौल का बोध कराने वाले विशेषण परिमाणवाचक कहलाते हैं। रचना के आधार पर जल किस कोटि का शब्द है? जल किस कोटि का शब्द है? तो यह रूढ़ शब्द हो जाएगा। ठीक है, अगला है, निम्नलिखित में कौन सा मात्रिक छंद है? दोहा, इंद्र, व्रजा, सोरठा, उपयुक्त में एक से अधिक। यही होगा ना, मात्रिक छंद में दोहा सोरठा दोनों ही आ जाते हैं शायद। उदित उदयगिरी मंच पर रघुवर बाल पतंग, बिकसे संत सरोज सब हर्षे लोचन भृंग। उपयुक्त दोहे में कौन सा अलंकार है? तो इसमें रूपक अलंकार है, उसमें रूपर रूपक अलंकार है। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा प्रत्यय रहित शब्द है, यानी किसमें प्रत्यय नहीं है? झुकाव, उल्लेखनीय, भाव विहल, उपयुक्त में एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो भाव विहल जो है ये प्रत्यय रहित है। ठीक है, भाषा की उपयुक्त परिभाषा क्या है? विचार या भाव प्रकट करने वाला सार्थक ध्वनि समूह भाषा कहलाता है। विचार या भाव प्रकट करने का साधन भाषा है। विचार या भाव को लिपि चिन्हों में प्रकट करने को भाषा कहते हैं। उपर्युक्त में एक से अधिक या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो उपर्युक्त में एक से अधिक हो जाएगा इसका आंसर। अगला है, स्वर के कितने प्रकार हैं? दो, चार, तीन, उपर्युक्त में एक से अधिक, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो स्वर के कितने प्रकार हैं? तीन। ह्रस्व स्वर या ह्रस्व स्वर कौन सा है? अ, ई, आ, उपर्युक्त में एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो आ, आ होगा। अच्छा, ये पहला वाला ह्रस्व स्वर कौन सा है? अ है। ठीक है, अगला है, उच्चारण के आधार पर व्यंजनों का वर्गीकरण कितने भागों में किया जा सकता है? छह, आठ, सात, उपयुक्त में एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। उपयुक्त में से कोई नहीं। अच्छा जी, अल्प प्राण ध्वनि कौन सी है? ख, छ, च, उपयुक्त में एक से अधिक, उपयुक्त में से एक से अधिक। ठीक है, तो च है। फिर कह रहा है घोष ध्वनि कौन सी है? ग, ध, ज, उपयुक्त में एक से अधिक, उपयुक्त में से, उपयुक्त में एक से अधिक। ठीक है, स्पर्शी व्यंजन है प, म, फ, उपयुक्त में एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। उपयुक्त में एक से अधिक स्पर्शी व्यंजन है, उपयुक्त में से एक से अधिक, इसमें मेरे को डाउट है सर। अगला है, अग्नि शब्द का विशेषण क्या है? आग्रही है, आमिक है, आग्नेय है, उपयुक्त में एक से अधिक है या उपयुक्त में से कोई नहीं।
ठीक है, 26 नंबर क्वेश्चन तो हो गया ना सर, 24 25 26 स्पर्शी व्यंजन, 27 का नहीं आया है, कोई बात नहीं। प्रकंपी व्यंजन है ये, रुक जाओ बेटा अभी ये शायद नहीं भूल गए हैं सर। प्रकंपी व्यंजन कौन सा है? श, र, स, उपरुक्त में एक से अधिक, उपरुक्त में से कोई नहीं। अच्छा भेज रहे हैं, ठीक है। फिर उसके बाद है अर्धस्वर है और चवर्ग क्या व्यंजन है। तुम ही लोग बताओ यार, तब तक तुम लोग भी तो हिंदी विंदी पढ़े हुए हो ढंग से। ठीक है, हिंदी वाले सर भेज रहे हैं आंसर, इसका लग रहा है भूल गए सर। सर ये किसकी क्लास चल रही? बेटा बिहार का आज टीचिंग रिक्रूटमेंट एग्जाम था, तो वर्ग 9-10 का आज पेपर था, जिसको आप सिंपल भाषा में टीजीटी बोलते हैं। उसमें 30 नंबर का लैंग्वेज था जो कि क्वालिफाइंग था, उसके बाद 40 नंबर की जीएस और 80 नंबर का सब्जेक्ट का पेपर था। तो ये लैंग्वेज क्वालिफाइंग है जो आपको नवनीत सर हिंदी पढ़ाते हैं, लैंग्वेज क्वालिफाइंग में ये हिंदी है। गुड़िया मिश्रा कह रही है र, किसका र? प्रकंपी व्यंजन र है। अच्छा जी। अग्नि शब्द का विशेषण है आग्रही, आमिक, आग्नेय। अरे सर संस्कृत वाले सर को बुला लो ना, वो तो बता देंगे ये सब। हाँ, और भवानी सर कहाँ रह गए, भेजिए जल्दी से उनको।
ये जो ना यार कितनी देर आ रहे हैं भाई, भवानी सर आ रहे हैं आपके साइंस के और उसके क्वेश्चन, जीएस के क्वेश्चन, मतलब जीके वाले जो क्वेश्चन है, करंट अफेयर्स है, वो कराएंगे वो, ठीक है। कुछ जो आप जानते होंगे जैसे ह्यूमन राइट्स डे 10 दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक। हु, आ, ये तो आपने कर ही दिया। बिहार टेट का फॉर्म भर सकते हैं अगर बीएड थर्ड सेमेस्टर में होते हैं। अपीयरिंग में शायद नहीं भर सकते बेटा, एक बार देख लें। सर पॉलिटी का करवा, पॉलिटी आई नहीं जीएस में, सब्जेक्ट वाले में आई है उसको करवा देंगे, जीएस में आई नहीं पॉलिटी। 27 का सी था और क्या था? अब कौन आ रहा सर? 27 का सी है सर, आग्नेय, अग्नि शब्द का विशेषण। फिर प्रकंपी व्यंजन क्या है 28 का? र, सही बताया था बच्चे ने। अर्धस्वर है य, ड, व, उपर्युक्त में एक से अधिक, उपर्युक्त में कोई नहीं, य। और चवर्ग का व्यंजन च, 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 छ, ज, झ है, हाँ अच्छा, च वर्ग का मतलब हो गया च, छ, ज, झ, य। ओ ऐसे ऐसे आ रहे हो। तो आप क्या कराने सर हम लोग मैथ्स वाले? चलो सर आ जाओ, रजत सर आ जाओ,
यस सर,
मैथ्स के क्वेश्चन आप सॉल्व कराओ, तब तक मैं भवानी सर को भेजता हूँ।
ओके। तो सारे स्टूडेंट्स आपने देखा होगा मैथ के क्वेश्चन जो है बहुत ही इजी है, बहुत ही ट्रिकी है। आप क्वेश्चन को ऑप्शन से भी सॉल्व कर सकते हो डायरेक्ट, बिल्कुल बोलते हैं ना कूड़ा क्वेश्चंस हैं। अगर कुछ क्वेश्चन मैं मान सकता हूँ इसमें से मे भी आपको लग जाए कि सर ये क्वेश्चन कैसे बनेंगे। मैं एक बार इस, अ, पीपीटी को थोड़ा सा रोटेट कर देता हूँ। उम, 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 उम। कहाँ से जाएगा ये, ये नीचे कैसे होगा? अ, एक सेकेंड, अच्छा ओके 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 ठीक है। तो बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन आए, हम सारे क्वेश्चन को ऑप्शन से भी सॉल्व कर सकते हैं। <clears throat> आते हैं मैथ वाले सेक्शन में फटाफट। ये किसी बच्चे ने पेपर भेजा हुआ है, बहुत मेहनत से क्वेश्चन किए हुए हैं सॉल्व। हाँ कहाँ से स्टार्ट है ये देख लेता हूँ एक बार। 58 से स्टार्ट है ये क्वेश्चन, राइट? हाँ 58 नहीं, यहाँ से स्टार्ट है। ओके चलो चल रहा है बैट। The cost of 5 bats and 18 balls लिखी हुई है। मैं आपको हिंदी में पढ़ के बताता हूँ कि 5 बल्ला और 18 गेंद की जो कुल कीमत है वो 6500 दे रखी है, और cost of 2 bat and 20 ball की कीमत 4200 रुपये है। कह रहा है कि एक बल्ले की कीमत और एक बॉल की कीमत बताओ। तो हम इस क्वेश्चन को डायरेक्ट ऑप्शन से भी सॉल्व कर सकते हैं। कैसे? हमें एक बॉल की, एक बैट की कीमत दे रखी है, एक बॉल की। आप यहाँ पे चाहो तो वैल्यू पुट कर लो, उनका सम 6500 आना चाहिए। आप चाहो यहाँ पर वैल्यू पुट कर लो, इनका सम 4200 आना चाहिए। तो आपके पास दो मेथड्स हैं, आप इस क्वेश्चन को ऑप्शन से लगा सकते हो।
Sir okay okay definitely Rahul, Nitesh, Amita, Sushil, इस क्वेश्चन को आप ऑप्शन से सॉल्व कर सकते हो, अदरवाइज आप वेरिएबल्स मान के भी कर सकते हो। मैं आपको डायरेक्टली ऑप्शन से बता देता हूँ। जैसे ये दे रखा है कि एक बैट की कॉस्ट निकालनी है, तो एक बैट की कॉस्ट साढ़े आठ सौ और दूसरे बॉल की कॉस्ट 125 है। यहाँ पर पांच बैट कह रहा है, आप किसी में भी रख लो, आपको जो आसान लगे, दो बैट है दो रख लो, दो गुणे साढ़े आठ सौ, ठीक है, प्लस ये क्या कह रहा है, आ, दो बैट सिर्फ 20 बॉल कह रहा है, तो 20 बॉल की कीमत कितनी 125, 20 बॉल की कीमत 125। जब आप इनको मल्टीप्लाई करके सम करोगे तो इनकी कॉस्ट 4200 आएगी। अगर 4200 आ गया तो ये आंसर वेरीफाई हो जाएगा कि ये करेक्ट हमारी एक बैट और एक बॉल की कॉस्ट निकल कर आई। आप मल्टीप्लाई कर दो, आठ दो सोलह और एक सत्रह सौ ये हो गए, ठीक है, और इसको मल्टीप्लाई कर लो, 2000 तो ये हो गया, और पच्चीस दूनी पचास यानी पच्चीस सौ ये हो गया, ठीक है, और पच्चीस सौ सत्रह कितना होता है, बयालीस सौ होता है। तो यानी कि जो हमने डेटा रखा उसके हिसाब से हमारी जो कॉस्ट आ गई वो बयालीस सौ आ गई, तो ये वेरीफाई हो गया, ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट था। अगर आपको लगता है कि सर ये तो शॉर्टेस्ट मेथड हो गया, मुझे बेसिक बता दो, तो आप क्या बैट को बी, बैट को एक्स मान लो, बॉल को वाई मान लो, तो आप दो इक्वेशन बना लो, फाइव बैट यानी फाइव एक्स प्लस अट्ठारह बॉल, मैं सॉल्व नहीं करूंगा, आप सॉल्व करेंगे आपका आसान से आ जाएगा। दूसरा फिर क्या हो, टू बैट्स हो गया और बीस बॉल हो गया, इनका सम हो गया बयालीस सौ, इन दोनों को सॉल्व कर लो, एक्स और वाई की वैल्यू निकालो, वही आपका डायरेक्ट आंसर हो जाएगा, राइट। तो ये हो गया बेसिक तरीका। आगे चले, <clears throat> एक क्वेश्चन ये लिखा हुआ है पचपन के बाद छप्पन नंबर, एक शॉपकीपर ने एक आर्टिकल को परचेस करा छः सौ पंद्रह रुपए में। एक व्यक्ति एक वस्तु को छः सौ पंद्रह रुपए में खरीदता है और उसको वो वापस सेल करता है आठ सौ बीस रुपए में। यानी किसी आर्टिकल को आपने छः सौ पच्चीस, छः सौ पंद्रह रुपए में खरीदा और आठ सौ बीस रुपए में बेच दिया, तो आपको प्रॉफिट हो रहा है क्योंकि आर्टिकल को ज़्यादा में बेचा है आपने, जितने में खरीदा उससे ज़्यादा में बेचा है। कमेंट क्यों नहीं चल रहा है? ठीक है, ओके, सारे बच्चे कमेंट करते रहो, मज़ा आ रहा है तो ठीक है। तो 615 से 820 ये कॉस्ट प्राइस है, ये सेलिंग प्राइस है, इन दोनों का डिफरेंस ही हमारा प्रॉफिट होता है। प्रॉफिट इन रुपीस, लाभ रुपए में, दोनों को घटा लो, 10 में से 5 गया 5, 2 में से 1 गया 1 और 8 में से 6 गया 2। 10 में से 5 गया, एक बार फिर से देखते हैं, यहाँ पे ये हटेगा नहीं, एक सेकेंड, इरेज कैसे करेंगे, एक सेकेंड, ये इरेज नहीं होगा, राइट। चलो हमने क्या कहा, 820 हमारा क्या है, 820 क्या है, एक सेकेंड, 820 क्या है हमारा सेलिंग प्राइस है और ये 615 कॉस्ट प्राइस है, इसका डिफरेंस लो, 10 में से 5 गया 5, 1 में से 1 गया 0 और 8 में से 6 गया 2, ये आ गया 205। एक बार इसका सब्सट्रेट कर लेना सही से ध्यान से, ठीक है। 10 में से 5 गया 5 और 1 में से 1 गया 0 और 8 में से 6 गया 2, ये आ गया प्रॉफिट। डिवाइड बाई आपका कॉस्ट प्राइस 615 इंटू प्रॉफिट निकालना है 100%। क्या होता है प्रॉफिट का फॉर्मूला, कहां पे लिख दूं ये, प्रॉफिट परसेंट बराबर प्रॉफिट इन रुपीस डिवाइड बाई क्रय मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस इंटू हंड्रेड परसेंट। ये होता है हमारे प्रॉफिट परसेंटेज निकालने का फॉर्मूला। ठीक है, गुड इवनिंग बेटा। तो अब इसको आप कट कर लो, ये कट किस तरह, पाँच से, पाँच से काटा हमने फोर बार, ये वन बार, ये पाँच से काटा, पाँच से काटा हमने वन बार, अब फाइव वन जा फाइव, एक कैरी चला गया, पाँच दूनी दस और एक पाँच से पंद्रह, इकतालीस वन जा इकतालीस से तीन बार कट गया, सौ बटे तीस तीन होता साढ़े तैंतीस परसेंट, सौ बटे तीन यानी एक बटे तीन की जो फ्रैक्शन वैल्यू होती है साढ़े तैंतीस परसेंट होती है, तो इसका साढ़े तैंतीस परसेंट आंसर आ गया। आइए और देखते हैं किधर सर।
सर वो ड्रॉ पे ड्रॉ पे लिखा हुआ है। ड्रॉ पे लिखा हुआ है, पहले उसे क्लिक करिए। इससे नहीं, पहले हाथ से करिए।
अच्छा ठीक है, हाँ अब ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, ये बहुत ही बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, मतलब समझ लो कि आपका दिमाग भी हिल सकता है अगर आपके पास इसका कॉन्सेप्ट नहीं है, और आप इस क्वेश्चन को शॉर्ट तरीके से भी लगा सकते हैं। लेकिन जिस बच्चे ने क्वेश्चन भेजा है पेपर, उसका ये बच्चे का क्वेश्चन में भी आंसर गलत भी हो सकता है, हम लोग चेक कर लेते हैं। The length of two sides of triangle, एक त्रिभुज की दो भुजाएं दे रखी हैं, आठ सेंटीमीटर और नौ सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर और नौ सेंटीमीटर, एंड इट्स एरिया यानी इस त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है वो बारह अंडर रूट पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर है। थर्ड लेंथ मांग रहा है। <coughs> बिल्कुल, तो इसको हम दो तरीके से लगा सकते हैं। एक तो हम क्या कर सकते हैं, एरिया ऑफ द ट्रायंगल के बराबर कर सकते हैं हाफ बी सी साइन ए से, वहां से हम क्या कर सकते हैं, एक साइड को पता करके फिर कॉस ए वाला फॉर्मूला लगा के हम B square plus C square minus A square upon two B C करके वहां से डायरेक्ट साइड को फाइंड आउट कर सकते हैं। ये थोड़ा लेंथी प्रोसेस है, बेसिक प्रोसेस है। अब हम शॉर्ट तरीका क्या है, हम क्वेश्चन को वाया ऑप्शन कैसे सॉल्व कर सकते हैं, हम अपने मन से ही कोई एक, एक साइड को पिकअप कर लें। जब हम कोई भी एक साइड पिकअप करेंगे तो हमारे पास तीसरी साइड आ जाएगी। जैसे इस बच्चे ने पांच टिक करके रखा, मैं पांच ही मान लेता हूँ, राइट। अगर हम जैसे एक साइड पिकअप करेंगे, अब हमारे पास तीन साइड आ चुकी है। तीन साइड से एरिया, ट्रायंगल के एरिया कैसे निकालते हैं, S, S minus A, S minus B, S minus C से निकाल सकते हैं। फिर S is the semi perimeter, अर्ध परिमाप होता है, राइट। तो नौ और सत्रह पाँच बाईस बटे दो ग्यारह, अब ग्यारह इंटू एस माइनस ए यानी ग्यारह माइनस पाँच छः, ग्यारह माइनस आठ तीन, ग्यारह माइनस नौ दो। क्या ये अंडर रूट लेने पे बारह रूट पाँच आएगा? ये देखो भाई बारह रूट पाँच, यहां से क्या छः अठारह छत्तीस, छह बार आएगा, ये छह रूट ग्यारह आ रहा, ये कभी आंसर नहीं हो सकता। हम सात को पिक करते हैं, अब सात सेवन साइड क्या हो गया मेरे, सेवन एट और नाइन, ये तीन साइड होगी। इसका अर्ध परिमाप क्या होगा बच्चों, सात प्लस आठ पंद्रह, पंद्रह प्लस नौ चौबीस, चौबीस बटे दो, ये परिमाप होता है एस, सेमी परिमाप, तो चौबीस बटे दो बारह आ गया, ये अर्ध परिमाप आ गया। अब तीन साइड से हम ट्रायंगल के एरिया कैसे निकाल सकते हैं, फॉर्मूला होता है हमने under root S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। भैया बारह रखा, बारह इंटू एस माइनस ए यानी अर्ध परिमाप से पहली साइड को माइनस कर दो, बारह माइनस आठ चार, बारह माइनस नौ तीन और बारह माइनस थर्ड साइड हमने सात मानी पाँच। क्या इसको मल्टीप्लाई करने से अंडर बारह अंडर रूट पाँच स्क्वायर आ रहा है, पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। देखो बारह और ये बारह, एक बारह बाहर आ जाएगा और अंडर रूट में पाँच बच जाएगा। यस सर, इससे मैं डायरेक्ट सॉल्व कर सकता हूँ, ये वाया ऑप्शन सॉल्व हो सकता है। आया मजा आया? आपने देखा इस क्वेश्चन को बेसिक से सॉल्व कर सकते थे तो वो हाफ बीसी साइन ए इसके बराबर अपना एरिया करते बारह रूट पाँच, बीसी की वैल्यू रखते आठ और नौ, चार नौ छत्तीस आता, साइन ए एंगल निकल कर आता। जब साइन ए निकाल लेते वहां से कॉस ए निकालते, फिर कॉस ए निकलता तो B square plus C square minus A square upon two B C लगाते, वहां से तीसरी साइड निकल कर आती। This is the basic process of this question. ठीक है बेटा, सबको क्लियर है? अगर बेसिक क्लियर ना हो तो वो भी मैं सॉल्व कर सकता हूं अगर आपकी डिमांड होगी। वैसे हमने क्वेश्चन को सॉल्व करने का डायरेक्ट तरीका भी आपको बता दिया। एवरीबॉडी क्लियर? ठीक है, आगे चले, <clears throat> आगे चले भाई, आगे जाए। ठीक है, आगे चले। अब देखो भाई क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन 59 है कह रहा है कि there are 50 numbers, each number is subtracted from 53 और उसके बाद जो mean of the number is so obtained is found to be minus three point five. यानी कह रहा है कि यहाँ पर 50 संख्याएं हैं, 50 संख्याओं में क्या करते हैं, हर एक संख्या को अगर तिरपन से घटा दें तो उनका जो औसत प्राप्त होता है वो माइनस का 3.5 होता है। तो बताइए गिवन नंबर का मीन कितना था। अब आप समझो, जब भी एवरेज जब हमको गिवन होता है और जो नंबर्स होते हैं, नंबर्स में जो भी ऑपरेशन हम लोग करते हैं, नंबर में अगर हम सारी संख्याओं में जो जोड़ते हैं वो हमारे डायरेक्ट एवरेज में जुड़ जाता है औसत में। अगर हम संख्याओं में घटाते हैं तो डायरेक्ट एवरेज से घट जाता है, संख्याओं में कुछ गुना करते हैं वो डायरेक्ट एवरेज में मल्टीप्लाई होता है, और संख्याओं में डिवाइड करते हैं तो वो एवरेज में डिवाइड होता है। सत्तावन का आंसर है बच्चा कह रहा सत्तावन का आंसर आएगा सात सौ बीस बेटा प्रवीण, ठीक यही है, अभी हम सॉल्व करेंगे तो बताते हैं, राइट सर जल्दी दो बताइए प्लीज, बता रहे बेटा। तो ये 59 हो गया। अब 50 संख्याएं, आप सोचो 50 संख्या और माइनस थ्री पॉइंट फाइव आ रहा, कब? जब इसको तिरपन से माइनस किया गया, यानी पहले ये तिरपन इससे ज्यादा रहा होगा तो तिरपन जोड़ दो इसमें, तो छप्पन पॉइंट पाँच पहले एवरेज रहा होगा। जब हमने हर संख्या में से तिरपन घटा दिया तो हमारा माइनस तीन पॉइंट पाँच आ गया, तो छप्पन पॉइंट पाँच में से तिरपन घटाएंगे तो हमको माइनस तीन पॉइंट पाँच मिल जाएगा। एवरीबडी क्लियर? किसी को कोई दिक्कत तो नहीं? बोलो भाई यस और नो। <clears throat> अरे बोलते क्यों नहीं भैया, बोलो बोलो फटाफट फटाफट बोलो। लेकिन एवरेज क्या आ रहा, माइनस में आ रहा है। इस बात को, हाँ हाँ बेटा बिल्कुल, इस बात को आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि एवरेज जो माइनस में आ रहा है वहां पर क्या सिचुएशन होगी। एवरेज जो माइनस में आ रहा है, माइनस वाले पॉइंट को बहुत ध्यान रखना है क्योंकि माइनस थ्री पॉइंट फाइव आ रहा है, तो 53 को माइनस किया गया, यानी हर संख्या में 53 घटाया गया है। तो इस पॉइंट को ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि एवरेज माइनस में आ रहा है तो 53 माइनस फिफ्टी सिक्स यानी minus three point five. It is clear? एक बच्चा बोल रहा है डार्लिंग, ओके ठीक है, किसको कह रहे हो ये फर्क पड़ता है। चलो आगे चले, आ, आगे चल रहा हूँ।
ठीक है, एक अभी ये वाला क्वेश्चन अभी ऊपर आ रहा है, अभी हम इसी पे आ रहे हैं, ये वाले, ये वाली लाइन फिनिश कर दें, अगर यहाँ पे कोई क्वेश्चन बच रहा है तो उसी पर आ रहा है आपके जो क्वेश्चन ऊपर वाला है। एक क्वेश्चन लिखा हुआ है ये, the ratio of the age of two brother is four ratio तीन, यानी दो भाइयों की जो आयु का अनुपात है वो चार अनुपात तीन है बच्चों। रीजनिंग का क्वेश्चन इसमें बेटा कोई भी नहीं, सब मैथ के ही वही सॉल्व करा रहे हैं। और if the elder brother is छः year older than the younger brother, यानी जो बड़ा भाई है वो छः साल क्या है बड़ा है किससे, छोटे वाले भाई से। छोटे और बड़े भाई की एज में छः साल का अंतर है, तो इस चार और तीन में कितना अंतर है, एक अनुपात का अंतर है। वही सवाल कह रहा है छः साल का अंतर है, एक की वैल्यू छः साल के बराबर, तो चार वाला छः इंटू चार चौबीस साल का होगा, तीन वाला छः तीन अट्ठारह साल का होगा, तो इसका आंसर ये हो गया, राइट, ठीक है, ओके। आगे देखते हैं। फिर ये क्वेश्चन ये लिखा हो सिक्सटी वन, ये आपको विजिबल है, बिल्कुल विजिबल है। वो एक में से आधा जाएगा तो एक बट्टे दो बचेगा, दूसरा एक में से एक one minus one upon three जाएगा तो टू अपॉन थ्री जाएगा, और एक माइनस एक बट्टे चार होगा तो तीन बट्टे चार होगा, और ये प्रोसेस कॉन्टिन्यूस चलता रहेगा। जब यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो n minus one divide by n आ जाएगा। आप देखेंगे यहाँ से नीचे से सारी वैल्यूज कट रही हैं, ये कट जाएगा और ये दो से दो कट जाएगा, ऊपर बचेगा फर्स्ट नंबर और नीचे वाला ये, तो वन बाई एन इसका आंसर आएगा। क्या आएगा, वन बाई एन, ऑप्शन में होना भी चाहिए, अरे यार ये हट जाता है, वन बाई एन आएगा, ठीक है। हमने क्या सॉल्व करा, एक बटे दो, दो बटे तीन और ये तीन बटे चार, up to so on, n minus one divide by n, ये सब ऐसे कट गया, तो ऊपर वन बचा नीचे एन बचा, तो ये सी ऑप्शन आ गया, ठीक है। एवरीबडी क्लियर, किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं? ओके वेरी गुड सागर, ठीक है। आगे चलते हैं बेटा। अब ये क्वेश्चन ये लिखा हुआ है, कह रहा है कि द क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इनके रूट्स ये दे रखे माइनस वन एंड फोर, तो हमें पता है अल्फा और बीटा दो रूट्स दे रखे हैं माइनस वन और फोर। अब दो रूट्स दे रखे हो तो हमें इक्वेशन निकालनी हो तो कैसे निकालते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस का सम ऑफ रूट यानी अल्फा इंटू बीटा प्लस का product of root is equal to zero. ये एक्स स्क्वायर माइनस का अल्फा प्लस बीटा दोनों को जोड़ो, माइनस वन प्लस फोर तो कितना आ गया थ्री एक्स, दोनों को मल्टीप्लाई करा माइनस का four is equal to zero, x square minus three x minus four बराबर जीरो, पहला ऑप्शन आ गया, ठीक है, क्लियर एवरीबॉडी। अब एक क्वेश्चन आपका बाकी हुआ, कौन सा बाकी है आपका, जो क्वेश्चन बाकी है वो आपकी ये वाला बाकी, नीचे कोई क्वेश्चन तो नहीं है, वो देख लें मैथ का, और कोई क्वेश्चन नहीं दिख रहा। ये स्पीड ऑफ इलेक्ट्रॉन आ गया, हाँ ठीक है, ये हो गया, ये भी हो गया, आ, ये भी हो गया, आदित्य एल वन हो गया। अब बच रहा है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन।
This is the last question of the this shift का, है ना। देखो कह रहा है कि a hacker find that the ATM pin of a person has first 4 digit. आपको पता है एटीएम पिन क्या 4 डिजिट का होता है, लेकिन यहाँ मेंशन नहीं है, लेकिन आप अज्यूम करिए 4 डिजिट का ये। और इसमें पहली 2 डिजिट जो है वो 3 से 8 है, यानी क्या कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, 3 4 5 6 7 8। फ्रॉम लिखा हुआ है, यानी 3 से काउंट करना है, 2 लिखा हुआ है, 8 तक जाना है बेटा। हाँ कृष्णा क्या कह रहे हैं, 53, कौन सा 53 ऊपर निकल गया, ठीक है, चिमनी किचन में होती है, ये हो गया। अब कह रहा है कि जो दूसरा डिजिट होगा वो या तो 0 होगा या तो 9 होगा। How many attempts must be hacker try. अब आप खुद से सोचिए, आप एक बार हैकर बनिए और एक बार अपना एटीएम का पिन खुद से याद करिए। आपके पास ये कॉम्बिनेशन है, 6 कॉम्बिनेशन ये है, 2 डिजिट में हमें सर्कुलेट करना है, जैसे 3 4 है, है ना, 4 3 ऐसे, तो 6 इंटू 6 कॉम्बिनेशन 36 हो गए। हाँ 4 डिजिट होता है पिन, 36 हो गए। अब 36 हो गए। अब आपके पास लास्ट 2 डिजिट में क्या करना है, इसको आपको रखना है 0 या 9, तो कितना हो गया 72 हो गया इंटू। अब हमारे पास टोटल नंबर कितने हो रहे हैं कॉम्बिनेशन के साथ, देखो 6 और 2 8 है ना, कॉम्बिनेशन चेक करो फटाफट। ये लास्ट क्वेश्चन है, हमने पूरे कंप्लीट कर लिए, फटाफट इसका आंसर बताइए सारे बच्चे। हम तो अपना भूल गए, आपको अपना पिन नहीं बताना है, इस क्वेश्चन का बताना है। तो 36 इंटू दो बहत्तर, बहत्तर इंटू दस सात सौ बीस है, ठीक है। अपना आंसर जरूर कमेंट करना इस नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सॉरी कमेंट बॉक्स में अपना आंसर जरूर ड्रॉप करना, ठीक है। इट्स ऑल अबाउट द 58 और 59 का क्वेश्चन बता चुका हूँ, ठीक है सर जी, हो चुका है। 58 59 कहाँ था बता दिया, 58 का 7 था और 59 का आपको बता दिया, सॉल्व करा तो दिया, माइनस तिरपन छप्पन पॉइंट पाँच, ठीक है। चलो आइए सर, ओके ठीक है sir.
Hello good evening students. ठीक है, जल्दी से आपका जीएस का देख लेते हैं। जीएस वाले सर अवेलेबल नहीं है, उन्होंने की भेजी है तो वो मैं आपको डिस्कस करवा दे रहा हूँ। ठीक है, एनवायरनमेंट से केवल एक ही क्वेश्चन आया था, जैसे कि मैंने आपसे बोला था या तो देंगे तो, जैसे कि पिछली बार 16 दे दिए थे 8 बोल के, ठीक है, या फिर देंगे तो नहीं देंगे, तो इस बार आज एक ही क्वेश्चन दिया है ना। चलिए तो देखिए ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31, ठीक है, जिसमें आपसे पूछ रहा है बांग्लर मती बांग्लर जल। ठीक है, इसके जो एक ओरिजिनली एक गाना है 1905 में बंगाल के पार्टीशन के टाइम पे 1905 में बाय लॉर्ड कर्जन के लिए प्रोटेस्ट करने के लिए लिया था, ठीक है। The West Bengal Assembly passed a resolution as the new state anthem recently, ठीक है। तो किसके द्वारा ये आपका बेसिकली गाना लिखा गया, ठीक है, that is बांग्लर मती बंग, बांग्लर जल। अब देखिए एक्चुअली में ये जो गाना है ये आपका किसने लिखा है, सुमंता भट्टाचार्य ने, बट यहाँ पे सुकंता भट्टाचार्य, तो इस वाले ऑप्शन पे सर को डाउट है, ठीक है, क्योंकि नन ऑफ the above भी है, बहुत सारे लोग सुकंता लगा देंगे। और अगर हिंदी में, मेरे पास हिंदी का पेपर नहीं है, है ना, <clears throat> मेरे पास हिंदी का पेपर नहीं है, आज का पेपर इजी लग रहा है, अभी रुक जाओ, अभी साइंस तो आने दो तब पता लगेगा तुम्हें इजी है कि नहीं, ठीक है। तो सुकंता भट्टाचार्य, ये अगर आयोग इसे सुकंता सुम, एक्चुअली में जो लेडी का नाम है वो है सुमंता भट्टाचार्य, ठीक है। तो अगर आपका आयोग इसे कंसीडर कर लेता है, अदरवाइज बी इज करेक्ट, नहीं तो आपका ई will be correct. तो इसमें स्टार लगा दिया है, बी या ई में से एक होना चाहिए, है ना। या तो ये अगर इसको रियलिटी में सुमंता है बट यहाँ सुकंता टाइप्ड है तो टाइपिंग एरर होगी तो, तो आपका बी सही हो जाएगा, otherwise none of the above, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलते हैं, ठीक है भाई, कौन है आर्किटेक्ट नए आपके जो रिसेंटली पार्लियामेंट बना उसका, Bimal Patel, A will be the right answer. Next thing is which one of the following Indian films was screened at the 76 Cannes Festival in May 2023? चार पिक्चरें गई थी भारत की तरफ से, ठीक है, जिसमें से एक अनुराग कश्यप की कैनेडी थी और एक कनु बहल की आगरा थी। तो more than one of the above is correct, D will be the right answer. Next thing is Azali Assoumani, who was attending the G20 summit in the New Delhi as the current chairperson of the African Union, which has become the newest member of G20, is the president of country in the African Union. African states के अंदर, अफ्रीका जो कॉन्टिनेंट है उसके अंदर आपके जो कंट्रीज है उनमें से कौन सी कंट्री के आपके प्रेसिडेंट है? आजली असोनी, कोमोरोस के। B will be the right answer. ठीक है, ह्यूमन राइट डे कब मनाया जाता है? मानव अधिकार, ये तो सी सही लगा हुआ है, ठीक है, C will be the right answer, 10 दिसंबर को मनाया जाता है। Who was the founder of Indian National Army? ठीक है, मोहन सिंह और इनके साथ जो प्रिजनर ऑफ वॉर थे उन्होंने फाउंडर करी थी, ये सही है, C will be the right answer. Tana Bhagat movement is related to, ठीक है, ट्राइबल मूवमेंट है, ये सही है। Next thing is in which state Rakshabandhan Diwas celebrated at safety Diwas, ठीक है, न्यू दिल्ली में बनाया गया था, E will be the right answer.
In which state of the following is black soil is found. ठीक है, ब्लैक सॉइल आपकी दक्कन के पठार पे सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है, ठीक है, जिसमें आपका बेसिकली भारत में सबसे ज़्यादा गुजरात और महाराष्ट्र के रीजन में देखने को मिलती है। गुजरात परसेंट प्रेजेंट है, C will be the right answer. चलिए next thing is how many types of species of flora and fauna in India. कितनी है? इक्यासी हजार फोना है, सैतालीस हजार फ्लोरा है। जिसका पेपर है सही है उसका answer A will be the right answer. Mineral are deposited and accumulated in the strata of which of the following rocks. ठीक है, ज्योग्राफी आ गई आपकी, सेडिमेंट्री रॉक। ठीक है, A will be the right answer. Which of the following is leguminous crop. ठीक है, इनमें से दलहन कौन है? दाल है, बाकी ऑप्शंस गलत है, बाकी ये दोनों आपकी नॉन लेगुमिनस है। ठीक है, दलहन नहीं है। ठीक है, तो A will be the right answer. ठीक है, extreme location are connected by east west corridor. अगर आप लोगों को थोड़ा सा नक्शा पता हो तो ये आप वैसे भी लगा सकते थे, चाहे पढ़ा नहीं हो। ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर, ठीक है, तो ईस्ट इधर है, वेस्ट इधर है, है ना। ठीक है, तो सिलचर और पोरबंदर, असम का सिलचर और पोरबंदर गुजरात का ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर से कनेक्टेड है। B will be the right answer. Stalactite और स्टैलेग्माइट स्ट्रक्चर आर फॉर्म बाय, ये केव में बनते हैं, जो केव में लटकी हुई चट्टाने और नीचे से उभरती हुई चट्टाने रहती है, अंडरग्राउंड वाटर केव रहती है ये। C will be the right answer. Next thing is एकमात्र क्वेश्चन, ठीक है, ईवीएस से, अप्रैल 22 इज सेलिब्रेटेड एज, ठीक है, दैट इज कहाँ गया, world earth day. A will be the right answer. Topographical map of India is prepared by, हालांकि यूट्यूब की क्लासेस में मैंने ये वाला क्वेश्चन करवाया था ईवीएस में, survey of India, C will be the right answer. बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर ये लगाया, ज्योग्राफिकल सर्वे ऑफ इंडिया, नहीं, सर्वे ऑफ इंडिया बनाता है। ठीक है, हु डिस्क्राइब, ये तो आपको सनी सर करवा चुके हैं। 1857 का first Indian Vinayak Damodar Savarkar, event happen first Santhal rebellion, ये आपको सनी सर बता चुके होंगे। साइंस पे आ जाते, साइंस बड़ी टफ I थी। साइंस का अगर लेवल देखा जाए तो है नहीं, ठीक है। एक ये क्वेश्चन और है, ये करंट से है, The sun observation point Aditya L one, जो सन की स्टडी के लिए आदित्य एल वन गया वो कहाँ पर लोकेट किया जाएगा, एल वन में, ठीक है, तो A will be the right answer, ठीक है। चलो, ginger is not an underground stem, not a root because, ठीक है, ये तो बहुत ईजी है क्योंकि इसमें आपका नोड्स और इंटरनोड्स होते हैं, C will be the right answer. ये थोड़ा सा आपका ट्वेल्थ लेवल की है, ये ट्वेल्थ लेवल की साइंस में आता है, ठीक है। अगर पानी मतलब फोकल लेंथ, फोकल दूरी कॉन्वेक्स उत्तल लेंस की कितनी है, एफ एल दस सेंटीमीटर है, तो पानी में डालने से इसका फोकल लेंथ बढ़ जाएगा क्योंकि रेयरर से डेंसर मीडियम में ऐड हो रहा है, ठीक है, और डेंसर मीडियम में फोकल लेंथ बढ़ जाती है, तो B will be the right answer. Convex lens का फोकल लेंथ दस सेंटीमीटर से ज़्यादा हो जाएगा। नेक्स्ट थिंग इज, ठीक है, though water is transparent to visible light it is not possible to see the distant object in the fog, क्योंकि फॉग जो है ये आपका बेसिकली किसकी तरह काम करती है, ठीक है, ओपेक होती है और ये लाइट को, मोस्ट लाइट को क्या कर देती है, छितरा देती है, स्कैटर कर देती है, इसलिए आप इजीली देख नहीं सकते, ठीक है, तो C will be the right answer. Monochromatic light enter from the medium, one medium to other, which one of the following properties does not change? आवृत्ति नहीं बदलती, बाकी सारी चीज बदल जाती है, ठीक है, A will be the right answer. ये ट्वेल्थ क्लास की चीजें हैं जो कि आपको जनरल साइंस में पूछी गई है, पता नहीं क्यों पूछी गई है, ठीक है, ये ट्वेल्थ क्लास की चीज है। The speed of an electron in orbit of hydrogen atom in the ground state is, ठीक है, ये ऑलरेडी कैलकुलेटेड रहती है, ठीक है, ट्वेल्थ की क्लासेस में दिया रहता है, C upon one by three seven, ठीक है, तो B will be the right answer. Black body radiates energy at the rate of E watt per metre square, ठीक है, तो टेम्परेचर के आपकी क्या होती है, चौथाई रहती है, ठीक है, तो टी बाई थ्री दिया हुआ है, टी बाई थ्री का चौथाई कर दो, three into three into three into three, E by eighty one, ये भी ट्वेल्थ क्लास की चीज़ है। The acid which can destroy the colour of acid K M N O four, ठीक है, ये भी ट्वेल्थ क्लास की चीज़ है, ये नहीं कर सकता, ये नहीं कर सकता, ये नहीं कर सकता, तो इनमें से कोई नहीं कर सकते, नन ऑफ the above, ठीक है। तो पता नहीं साइंस तुमको बहुत टफ दिया गया है, ठीक है, साइंस का लेवल जनरल साइंस का बोल के तुम्हें ट्वेल्थ क्लास के लेवल की साइंस पकड़ा दी गई है, पता नहीं कौन से नशे में पेपर बनाया गया है। क्लियर है? निगेटिव मार्किंग नहीं है, नहीं निगेटिव मार्किंग नहीं है। Is that clear? तो ये था आपकी ओवरऑल डिस्कशन, ठीक है, किसका, that is, uh, जनरल पेपर का, ठीक है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है भाई, ऑलरेडी आपकी, ठीक है, जिन लोगों का पेपर गया अच्छी बात है, ठीक है। जो लोग इन फ्यूचर फर्दर आगे की टीआरई की तैयारी करना चाहते हैं, ऑलरेडी आपके बैचेस अवेलेबल है, ठीक है। तो आप इसके लिए अड्डा 24 साइट पर जाइए, टीचिंग पे जाइए, ठीक है। टीचिंग में आपका बिहार स्टेट क्लिक करिए और सारे आपके नए बैचेस जो कि अब रनिंग होंगे करेंटली आगे इन फ्यूचर में, ठीक है, उसके लिए अवेलेबल है। किसी भी बैच पे बाय नाउ पे क्लिक करिए और कूपन कोड यूज़ करें वाई सेवन नाइन फोर और आप एनरोल हो जाएंगे जो आपका आने वाला बीपीएससी है उसके बैचेस में। तो वाई सेवन नाइन फोर यूज़ करते ही आपको मिलेगा इस पर क्या, फ्लैट सेवेंटी सेवन परसेंट का डिस्काउंट, ठीक है। चलो, तो ये थी आपकी आज की क्लास, मिलते हैं। अतुल चाचा अलग ही दुनिया के आदमी है। इजी कौन बोल रहा था? साइंस इजी नहीं थी, मैं खुद बोल रहा हूँ। साइंस जो जनरल साइंस है, ये जनरल साइंस नहीं होती। जनरल साइंस का मतलब होता है डेली लाइफ में यूज़ होने वाली साइंस। तुमसे रेडिएशन की एनर्जी निकलवा रहे हैं, तुमसे फोकल लेंथ की है ना पानी में डिप करके, कौन जनरल साइंस में पानी में डिप करेगा फोकल लेंथ को? किसके में इतनी चुल्ल कि वो लेंस उठा के पानी में डुबोएगा, फोकल लेंथ की दूरी मापेगा? ये सब ट्वेल्थ की चीज़ है, जनरल की थोड़ी है। नहीं बेटा, ऑक्सैलिक एसिड करता है जो के एम एन ओ फोर को डिकलराइज जो करता है। के एम एन ओ फोर बहुत स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। क्लियर है? तो मिलते हैं कल, ठीक है, जिनका कल पेपर है, गुड लक सभी के लिए। चलो, तो till then have a nice day, bye bye, good night, take care, thank you.